तो ठीक हो ना आप सब। आ गया है रियलमी अपना realme 12 pro plus 5G smartphone लेकर के, और इस स्मार्टफोन का सारा चीज़ें डिटेल्स वगैरह लीक होकर के आ चुके हैं, जो कि आज की इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं। तो वीडियो को एंड तक देखते रहना। लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों से एक बात पूछना चाहता हूं यार, रियलमी 11 सीरीज़ पहले ही लॉन्च हो गया है इंडिया में, मतलब उतना जल्दी लॉन्च नहीं होता था, लेकिन वो लॉन्च हो गया और आ गए हैं रियलमी 12 सीरीज़ लेकर के। तो छः महीने छः महीने में इसका नंबर सीरीज़ का स्मार्टफोन अगर इंडिया में लॉन्च होगा तो जो लोग रियलमी 11 सीरीज़ के स्मार्टफोन लिए हैं उनकी मतलब क्या इज्जत रह जाएगी यार, छः महीने में उसका सक्सेसर आ गया। अगर आप लोगों को पता नहीं है तो मैं बता दूं, पहले एक साल में इसका एक मोबाइल लॉन्च होता था नंबर सीरीज़ का, लेकिन अब ये शायद छः महीने छः महीने में ही लॉन्च करने वाले हैं, तो ये मुझे अच्छा नहीं लगा यार। तो अब बात कर लेते हैं इस स्मार्टफोन के बारे में। पीछे के साइड में आप लोग देख सकते हो ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया गया है और ऊपर के साइड में आप लोगों को फ्लैश लाइट देखने को मिल जाता है। बीच में रियलमी का ब्रांडिंग है। और realme 12 pro plus 5G smartphone में इस बार आप लोगों को टेलीफोटो लेंस देखने को मिल जाएगा। गोरिल्ला ग्लास विक्टस होने वाला है, I P sixty eight होने वाला है, मतलब थोड़ा सा पानी वगैरह का छींटा पड़ेगा तो मोबाइल कुछ नहीं होगा। तो बात करें अगर Launch Date की, तो उससे पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए। तो ये स्मार्टफोन इंडिया में आप लोगों को दिसंबर नवंबर में देखने को मिलेगा। उससे पहले ये इंडिया में नहीं लॉन्च होगा, क्योंकि लोगों को पता होगा कि पहले ये रियलमी नंबर सीरीज़ के स्मार्टफोन दिसंबर या फिर जनवरी में लॉन्च होते थे, तो उसी हिसाब से ये इंडिया में उसी टाइम पे लॉन्च होने वाला है। और इस स्मार्टफोन के बारे में अभी इतने ही कुछ पता थे, अगर आगे कुछ भी पता चलते हैं तो मैं आप लोगों को ज़रूर बताऊँगा।